Hello to all my divine soul family. एक चैनलिंग है जो कल से ऑल ऑफ सडन मुझे वो एनर्जी पिकअप हो रही थी कि बहुत ज़्यादा पेन फील हो रही थी। जी हाँ, कुछ डिवाइन फेमिनाइंस है जो अभी इस दौर से गुज़र रहे हैं। बहुत ही भर भर के रोना आ रहा है, बहुत ही पेन जैसे पैथेटिक सिचुएशन हो सकते हैं जो ओवरकम करके आए, इतने आगे आने के बाद फिर से वैसा ही पेन जो बैलेंसिंग के पहले पोजीशन में था। कुछ पुराने इश्यूज, कार्मिक ट्रिगर्स जो ऑल ऑफ सडन माइंड में आके फिर से वही पुराने दौर पे ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, ये बहुत ही सोच समझ के और संभल के रहने का समय है। ट्वेल्व ट्वेल्व पोर्टल से पहले ये पर्जिंग और पेन और वो सारे इश्यूज हील होने का एक एनर्जी है, जिससे आपको कहीं दूर तक आगे आने के बाद फिर से पीछे धकेलने की कोशिश कर रहे हो। एक ऐसी एनर्जी, इस एनर्जी को ओवरकम करना ही होगा, क्योंकि जैसे जैसे इस एनर्जी से आप आगे बढ़ोगे वैसे वैसे आपके कुछ कार्मिक ट्रिगर्स और कुछ कार्मिक ऐसे इश्यूज जो आपके और आपके डीएम को डिवाइड करने का कारण बने हो, वो भी रिजॉल्व होते हुए नज़र आएंगे। याद आएंगे आपको बहुत पुरानी बातें, वो खुशी भरा पल जो एक साथ आपके डीएम के साथ आप गुजारे हो। कुछ डीएम के एनर्जीज भी हैं, उसे भी फील हो रहा है कि अपने डीएफ से और दूर नहीं रहना है, अब एक हो जाना है, लेकिन मजबूर है, पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। और इसी कारण डीएम डीएफ दोनों एक अलग ही दौर से गुजर रहे हो, एक अलग ही पेन जैसा फील हो रहा है और वो दर्द, वो पेन असहनीय हो जाते हैं। लेकिन क्या करें, मजबूरी है।
समाज है, कार्य है, बहुत सारे कर्मा है जो अभी भी पेंडिंग है, जिसे डील करना बहुत ज़रूरी है। जब तक सारे कर्मा डील ना कर पाए, जब तक अपने अंदर के सारे पर्जिंग, सारे पेन, सारे बॉडीज़ में जो छुपे छुपे हुए हैं, बहुत ही बारीक से उसे भी क्लीन होना ज़रूरी है। जब तक वो क्लीन नहीं होंगे, D M D F three D world में एक कैसे हो पाएंगे? इसलिए सब्र रखना आवश्यक है। सब्र के बांध टूटते हैं। डिवाइन से एक ही प्रे करें कि बस सब्र का बांध बढ़ा दे और ताकतवर बना दे, ताकि हम टूटे नहीं। क्योंकि अगर हम टूटेंगे तो हमारे डीएम भी टूट जाएंगे और उन्हें टूटने देना हमारे लिए उचित नहीं है। जी, कलेक्टिव में ये वाली फीलिंग अवश्य अभी आ रही है। जो भी इस दौर से, इस एनर्जी से गुजर रहे हैं, कमेंट में ज़रूर बताना। और अभी डीएम का एक्चुअली मन की स्थिति क्या है, वो एक चैनल सॉन्ग मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक, आप ज़रूर जाके देखें, सुने वो वीडियो और जाने। किसी डीएम ने ही बनाया है इस वीडियो को एज ए डायरेक्टर, तो आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा डीएम के मन की स्थिति क्या है। बहुत सारे डीएफ इनर वर्क से दूर भाग रहे हैं, दूर हो जा रहे हैं, चाह कर भी नहीं कर पा रहे, और इसी कारण वो दर्द उभर उभर के सामने आ रहे हैं। जी हाँ, दर्द। जो वीडियो के बारे में मैंने कहा उसका टाइटल भी दर्द ही है। तो हमें फिर से अपने आप को बैलेंस में लाना है, हमें अवश्य इनर वर्क पे फिर से ध्यान देना है। मैंने दुर्गा मेडिटेशन दे रखा था लिंक, जो लोग फॉलो करते हैं, अगर बैठ के मेडिटेशन नहीं कर पा रहे हो तो वो दुर्गा मेडिटेशन दो बार तीन बार योग निद्रा में अवश्य करें।
और कोशिश करें इस दर्द से जल्द से जल्द निकल जाए, क्योंकि जैसे ही आप इससे निकलोगे यह पर्जिंग कंप्लीट हो जाएगी। जैसे पेनफुल सिचुएशन से आप बाहर आओगे, डेफिनेटली आप फिर से न्यू बिगिनिंग, एक और नया कदम रख पाओगे। कॉन्शियसनेस लेवल और हाई हो जाएंगे। इसीलिए जो भी बचे कुचे तकलीफ़ है, दर्द है, रोना आ रहा है तो रोके निकाल दीजिए और उसके बाद फिर से लग जाए अपने काम पे और हमेशा हमेशा के लिए डीएम से एक होने के लिए डिवाइन से प्रार्थना कीजिए। प्रार्थना अवश्य सुने जा रहे हैं और आपको ब्लेसिंग्स के तौर पे वापस बहुत सारे डिवाइन गिफ्ट्स आने वाला है। बहुत जल्द डिवाइन ब्लेसिंग्स, गिफ्ट्स, अबंडेंस आप सबको मिल जाएंगे। इसलिए थोड़ा सब्र करें, थोड़ा धीरज धरे और प्रेम से बोले Radhe Radhe. Thank you so much. Love you all.